अभी रिसेंटली Hum स्टाइल अवार्ड हुए हैं और हैरानगी की बात यह थी कि इस बड़े चैनल के बड़े शो में कोई भी शोबिज़ इंडस्ट्री का बड़ा एक्टर या एक्ट्रेस मौजूद नहीं थे। हम टीवी एक ऐसा चैनल है जिसने बहुत सारे एक्टर को आगे बढ़ने का मौका दिया और बड़े बड़े ड्रामे भी हिट दिए हैं और ये ड्रामा इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा चैनल है और इसी चैनल के अवार्ड शो में कोई भी बड़ा एक्टर मौजूद नहीं था और वो सब एक्टर और एक्ट्रेस कहाँ गए हुए थे, क्यों नहीं आए, ये मैं सब बातें आज आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगी। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि Hum स्टाइल अवार्ड में pakistanishowbiz इंडस्ट्री का कोई भी बड़ा एक्टर या एक्ट्रेस शामिल नहीं थे, हत्ता कि पाकिस्तान का हिट ड्रामा बल्कि सबसे ज़्यादा हिट ड्रामे के हीरो हीरोइन बिलाल अब्बास और दुर्रे फिशा भी वहाँ नहीं आए थे। और अगर दूसरी तरफ हम बात करें एक ऐसे ड्रामे की जो कि एक चैनल के मुकाबले में बहुत छोटा ड्रामा है, लेकिन जब इस ड्रामे के पहले एपिसोड को सिनेमा घर में लॉन्च किया गया तो पूरी पाकिस्तान इंडस्ट्री वहाँ मौजूद थी और ये बात सबको हैरान कर देने वाली थी कि कि एक तरफ हम टीवी जो कि पाकिस्तान ड्रामा का सबसे बड़ा चैनल है जिसने आम से फनकारों को बहुत बड़ा फनकार बना दिया और दूसरी तरफ ग्रीन एंटरटेनमेंट पर टेलीकास्ट किया जाने वाला ड्रामा जिसके प्रीमियर पे जो कि सिनेमा घर में हुआ था, सारी इंडस्ट्री इकट्ठी हुई हुई थी। भला ये क्या बात हुई? ड्रामा सीरीज gentleman की पहली एपिसोड आने से पहले इस ड्रामे के टीजर ने तबाही फेर दी थी और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी हो गया था। और फिर इस ड्रामे को देखते हुए एक ड्रामे का नहीं एक फिल्म को देखने की फीलिंग्स आती है और साथ ही साथ इस ड्रामे की कास्ट भी काफ़ी बड़ी है। humayun saeed, अदनान सिद्दीकी, yumnazaidi और इन सब के फैंस की एक लंबी कतार है और किसी भी ड्रामे को हिट करने के लिए इस ड्रामे की कास्ट का बड़ा अमल दखल होता है। इस ड्रामे के प्रीमियर में वो लोग भी आए थे जो काफ़ी अरसे से किसी भी शो या प्रीमियर वगैरह में नहीं आ रहे थे, जिसमें फिरोज़ खान सबसे पहले आ जाते हैं क्योंकि आज से कुछ अरसा पहले लक्स स्टाइल अवार्ड में हुए थे और इसमें फिरोज़ खान को उनकी फिल्म टिच पटन के लिए अवार्ड मिलना था और वो जैसे ही अवार्ड शो के हॉल के करीब पहुंचे तो इनको रोक दिया गया और कहा कि अगर आप अंदर जाएंगे तो बाकी सारे फनकार बाहर आ जाएंगे, इसलिए आप अंदर नहीं जा सकते। और इसकी वजह यह थी कि इस वक्त फिरोज़ खान पर उनकी बीवी ने तशद्दुद करने के इल्ज़ामात लगाए थे और सारी इंडस्ट्री फिरोज़ खान के खिलाफ थी। अब मैं आप लोगों को बताती हूँ कि सारी इंडस्ट्री के बड़े स्टार्स Hum स्टाइल अवार्ड को छोड़कर gentleman ड्रामे के प्रीमियर पे क्यों आए हुए थे। इसकी वजह humayun saeed और अदनान सिद्दीकी हैं। humayun saeed और अदनान सिद्दीकी ने इतने सारे इंडस्ट्री को देखकर सिर्फ पैसा और शोहरत ही नहीं कमाई है, बल्कि वो दोनों एक अच्छे इंसान भी हैं और इंडस्ट्री के हर एक फनकार के साथ उन्होंने बना कर रखी हुई है। हर एक के साथ वो अच्छे हैं और कभी किसी के साथ इनका कोई भी फड्डा या बात निकल कर सामने नहीं आई है। इन्हीं रिलेशन की वजह से सारी ड्रामा इंडस्ट्री इतने बड़े अवार्ड शो को छोड़कर humayun saeed और अदनान सिद्दीकी के ड्रामे के प्रीमियर को अटेंड करने हुए आई हुई थी। तो साबित हुआ कि पैसे से ज़्यादा इंसान के किसी के साथ अच्छे रिलेशन ज़्यादा मायने रखते हैं। आप लोग की इस बारे में क्या राय है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग को मेरी आज की वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और आने वाली मजीद वीडियोज़ के लिए मेरे बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ मत भूलें।